I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
So hey guys, basically कल मेरा एक सब्सक्राइबर दोस्त मेरे को Instagram में पूछा कि भाई हम लोग मॉन्स्टर फिश को क्या ब्रीड करा सकते हैं, आप मुझे स्टेप सिखा सकते हैं, आप तो आपके पास तो आरटीसी है, क्या उसको ब्रीड आप लोग करा सकते हैं और यूट्यूब में वीडियो डाल सकते हैं ताकि हम लोग भी सीख सके। सो गाइस उसके बारे में आज का वीडियो में बताऊंगा। बहुत कोई ऐसा भी बोलता है कि भाई बहुत सारा फार्म है मतलब कोलकाता साइड में, वो लोग सिर्फ गोल्ड फिशेस, गप्पीज, मॉलिस ये सब छोटा फिश ब्रीड करता है, पर बड़ा बड़ा फिश क्यों नहीं ब्रीड करता है, arowana, arapaima, alligator gar ये सब ब्रीड क्यों नहीं करता भाई, रीज़न क्या है इसके पीछे, आज डिटेल्स में आज का ये वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगे वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल पर भी नहीं होते सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। चलिए गाइस आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस आज के वीडियो में पहला एक क्वेश्चन आएगा कि क्या हम लोग घर में मॉन्स्टर फिश ब्रीड कर सकते हैं, कैसे भी हो जाए, हार्ड हो जाए, ईजी हो जाए, पर ब्रीड क्या हो सकता है? पर इसका आंसर मैं बताऊंगा एक परसेंटेज वे में। कैसे थर्टी परसेंट चांस ब्रीड होगा, सेवेंटी परसेंट चांस ब्रीड नहीं होगा। और पहले बोलता हूँ ब्रीड होगा thirty percent chance. So guys basically मैं दो फिश बताऊंगा जो मैं सामने से ब्रीड होते हुए देखा हूँ आज तक लाइफ में, मॉन्स्टर फिश ही बोल रहा हूँ। थर्टी परसेंट में दो ठो फिश आता है, जो कि पहला है arowana, सेकेंडली पीकॉक बैस। ये दो फिश को मैं लाइफ में सामने से ब्रीडिंग करते हुए देखा हूँ। देखिए arowana जो है एग ले करता है, तो गाइस ये भी ब्रीडिंग करना हाँ हार्ड है, पर इतना भी हार्ड नहीं है कि घर में कर ही नहीं सकता। आपको क्या लगेगा, एक बड़ा सा पॉन्ड लगेगा बस। घर में जितना पॉन्ड बना सकते हैं टेन फीट या फिर फिफ्टीन फीट, इतना तक ही पॉन्ड लगेगा। पीकॉक बेस देखिए aquarium में ही हो जाएगा, पर थोड़ा बड़ा aquarium चाहिए। बहुत कोई कोलकाता में ऐसा भी है जो कोई ब्रीड करता है, उधर से मैं सामने से देखा हूँ पीकॉक बेस ब्रीड करते हुए। arowana का भी आप लोग बेसिकली देखे होंगे इंडियन यूट्यूब चैनल्स में, मतलब पेट रिलेटेड कि ब्रीड करता है बहुत कोई। सो गाइस ये दो फिश ब्रीड करना ईजी है, ईजी तो नहीं बोलूँगा पर मीडियम लेवल का है। आप लोग एक अगर ट्राई करते जाएंगे पाँच बार छः बार करके ट्राई करेंगे तो एक दिन ना एक दिन ये ब्रीड हो जाएगा। पर गाइस मॉन्स्टर फिश में और भी फिशेस आता है, जैसे बोल सकता हूँ stingray, arapaima, red tail catfish, tiger shovelnose, alligator, ये फेमसली मॉन्स्टर फिशेस। देखिए स्टिंगरे आज तक मैं सामने से नहीं देखा, पर बहुत कोई बोलता है हो जाता है स्टिंगरे ब्रीड। हाँ हो भी जाता है टैंक में, क्योंकि स्टिंगरे उतना भी लेवल का बड़ा नहीं हो जाता है। स्टिंगरे में भी हो जाता है, मेरे को ये श्योर नहीं पता, आप लोग मेरे को कमेंट करके बोल सकते हैं। बहुत कोई मेरा दोस्त है ऐसे बोला है कि भाई इजी है, पर आज तक मैं कभी स्टिंगरे रखा भी नहीं और कभी तक ब्रीड भी नहीं किया। लेटर ऑन तो अगर फ्यूचर में रखूंगा तो पता चलेगा। पर अगर बोलूँ arapaima, alligator gar, सो गाइस arapaima ब्रीड करना मैं बोलूँगा घर में अगर कर रहे हैं तो वन परसेंट चांस है। वन परसेंट तब पर भी आप लोग को दे रहा हूँ, पर ये वन परसेंट भी नहीं रहेगा कि अगर आपका घर में बड़ा सा एक मतलब पॉन्ड तो नहीं बोल सकता, पूरा रिवर चाहिए एक arapaima को ब्रीड करने के लिए, क्योंकि arapaima का साइज आप लोग को पता है कितना बड़ा हो जाता है, इसीलिए आप लोग को एक रिवर चाहिए पूरा ब्रीड करने के लिए। और अगर सच में बोल रहा हूँ arapaima का ब्रीडिंग टाइम में आप लोग उन लोग का मेटिंग देखेंगे ना, आप लोग का जीवन धन्य हो जाएगा। क्यों? इतना मस्त देखने में होता है ना arapaima उस टाइम को, मतलब कुछ बोलने का ही नहीं। आप लोग यूट्यूब में सर्च कर सकते हैं। बेसिकली इंडिया में ये arapaima ब्रीड तो मैं मेरे को नहीं पता आज तक कहीं पे होता है कि नहीं, आप लोग मेरे को बोल सकते हैं कमेंट में, क्योंकि arapaima के लिए बहुत ही बड़ा रिवर रखता है। विदाउट रिवर arapaima ब्रीड नहीं करेगा। घर में अगर पॉन्ड में रख रहे हैं टेन फीट ट्वेल्व फीट, ऐसे में ब्रीड नहीं करेगा। बहुत ही बड़ा एक पॉन्ड मतलब रिवर चाहिए। Same for red tail catfish, tiger shovelnose, alligator gar. देखिए arapaima, red tail catfish ये लोग बहुत ही बड़ा साइज जाते हैं। सपोज आप लोग एक आठ हज़ार से और मतलब दो, दो arapaima आठ हज़ार आठ हज़ार करके सोलह हज़ार से खरीद लिए, उसके बाद वो बड़ा होने में लगभग तीन चार पाँच साल लग जाएगा पूरा एडल्ट स्टेज को अटेंड करने में। Same for red tail catfish, same for tiger shovelnose, same for alligator gar. जब वो हो जाएगा उसके बाद इन लोग का मेल फीमेल भी पहचानना मेरे को आज तक नहीं पता है कैसे पहचाना जाए। arowana का थोड़ा मोड़ा पता चलता है, पर ये arapaima, red tail catfish ये लोग का पता उतना अच्छा से नहीं चलता। अगर आप एक्सपर्ट है तब भी पता चलेगा, आप अगर बहुत साल का एक्सपीरियंस है तब पता चलेगा। उसके बाद कुछ स्टेप्स होता है, जब इन लोग का मेटिंग होगा ना, स्पेशली फॉर arapaima, उन लोग का जो डांसिंग है भाई मस्त लगता है देखने में। पर ये हो, मतलब एडल्ट स्टेज होने में ही चार साल पाँच साल लग जाएगा, उसके बाद ब्रीडिंग करेगा। और ये वो भी आपका पॉन्ड में नहीं, बड़ा बड़ा रिवर चाहिए। आप लोग सोचिए एक arapaima ब्रीड कब करेगा पता है? आपका साइज का डबल जब हो जाएगा, मतलब आप अगर चार से पाँच फुट का हाइट में है, अगर उसका डबल हो जाएगा, डबल तो नहीं बोलूँगा, एट फीट तक अगर चला जाएगा उसके बाद ब्रीड करेगा, मतलब सोच सकते हैं। और arapaima देखिए बहुत ही हार्डी फिश होता है, मतलब एक ट्वेंटी, हाँ बहुत कोई बोलता है कि भाई arapaima को aquarium में ब्रीड क्यों नहीं किया जा सकता, बहुत बड़ा aquarium रखूंगा। देखिए पहला बात तो उतना बड़ा होता नहीं है। और एक चीज़ अगर लॉजिक लगाएंगे कि arapaima को aquarium पे रख के ब्रीड करूंगा, arapaima का जो हेड होता है, हेड का जो पावर होता है ट्वेंटी एम एम ग्लास को आराम से ब्रेक कर देगा एक धक्का मार के। इसलिए बेसिकली ये सब फिशेस को पॉसिबल नहीं है कैसे भी हो जाए ब्रीड कराना, पर आप लोग अगर करा लेते हैं भाई इतना प्रॉफिट मिलेगा आप लोग सोच भी नहीं सकते। आरटीसी का बहुत सारा बेबीज होता है एक साथ, टीएसएन का भी सेम, alligator gar का भी same, as well as arapaima का भी सेम, छोटा छोटा होता है पर भाई मस्त होता है। इसीलिए बेसिकली इसका पहले भी बोला परसेंटेज में थर्टी परसेंट चांस है करा सकते हैं, उस थर्टी परसेंट में आता है arowana पीकॉक बैस और बाकी सेवेंटी परसेंट चांस है नहीं करा सकते। फिर भी मैं arapaima में वन परसेंट चांस दे रहा हूँ, पर एलिगेटर में नहीं दे सकता क्योंकि alligator gar इतना भी ईजी नहीं है ब्रीड करना। Same for RTC, same for TSN.
ये सब बेसिकली बहुत ही हार्ड होता है। हाँ मेरा अगर इच्छा बोलूँ, मेरे को भी एक बार इच्छा है कि लाइफ में एक बार आरटीसी ब्रीड कराऊँ या फिर ब्रीड ना कराऊँ तो ब्रीड करते हुए देखूँ, मतलब कैसे करा रहा है कोई एक्सपर्ट पर। बेसिकली मैं इतना अच्छा एक्सपर्ट को नहीं जानता है जो कि भाई आरटीसी टीएसएन ये सब को ब्रीड कराता है। arapaima भी, arapaima मैं यूट्यूब में वीडियो देखा ब्रीड कराते हुए, इसलिए मैं बोला वो लोग जो है मस्त देखने में होता है। पर आप लोग अगर मतलब बिगिनर है, आप लोग बिगिनर तो नहीं बोलूँगा, मॉन्स्टर फिश ऑब्वियसली आप लोग एक्सपर्ट होके ही पालेंगे। तो गाइस अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं मॉन्स्टर फिश को घर में ब्रीड करूँगा, मेरे पास रिवर नहीं है, मेरे पास aquarium है, aquarium भी नहीं चल, हाँ aquarium चल जाएगा एक फिश के लिए जो कि है पीकॉक बेस। सो गाइस आप लोग सोचेंगे भाई मेरे पास सिक्स फीट aquarium है, सेवन फीट है, तो मैं एक मॉन्स्टर फिश को ब्रीड करना चाहता हूँ। बहुत दिन से मैं गोल्ड फिश वगैरह को कर लिया, अब मॉन्स्टर को चाहता हूँ तो पीकॉक बेस में जाइए। अगर आपके पास पॉन्ड है तो आप लोग arowana को भी ट्राई कर सकते हैं, धीरे धीरे होगा, पेशेंस नहीं खोना है, पाँच छः बार कीजिए, उसके बाद एक बार ना एक बार सक्सेस मिल जाएगा। सो गाइस होप करता हूँ आज का वीडियो अच्छा लगा है। अगर लगा है तो ये वीडियो को एक लाइक करना, लाइक के बिना कहीं मत जाना, चैनल पर भी नहीं तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस करना, क्योंकि बहुत ही जल्द मतलब फोर्टीन ऑफ मार्च को हम लोग का चैनल का वन ईयर पूरा होने वाला है। लेट्स सी कितना सब्सक्राइबर होता है। तो चलिए गाइस आज की इस वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए good bye and thank you for watching this video.